नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव में दिए गए वोट के बारे में और उस एक वोट की कीमत जो थी वह इकतीस हजार रुपये थी। बिहार में पंचायत चुनाव के आखिरी चरण के मतों की गिनती हो गई है। बता दें कि बिहार में इस बार ग्यारह चरणों में पंचायत चुनाव संपन्न हुआ, जिसमें से बोगस वोटिंग को रोकने के लिए बायोमेट्रिक सिस्टम का इस्तेमाल किया गया था, जिससे कि गलत तरीके से मतदान करने वालों को पकड़ा जा सके। हालाँकि इसकी आड़ में कई गलत काम भी हो गए। ग्यारहवें चरण में मतदान कर आई एक महिला के खाते से अचानक से पैसे गायब हो गए। उस महिला ने बताया कि इकतीस हजार रुपये उनके खाते से गायब हो गए। बता दें कि यह पूरा मामला जो है नवादा जिले के मोरमा बेलदरिया टोला स्थित नवसृजित प्राथमिक विद्यालय बूथ संख्या एक सौ उनचास से जुड़ा हुआ है, जहां उस गांव में मीना देवी के खाते से पैसे गायब हो गए। मीना देवी जब अपने बूथ पर गई और वहां उसने जब अपने मत का इस्तेमाल किया, लेकिन उसके बाद जो है जब देर रात उसके मोबाइल पर पैसे कटने का, यानी कि मोबाइल में जो मैसेज आया उसमें यह था कि उनके अकाउंट से पैसे काटे गए हैं। बता दें कि उनका खाता दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक के रोह शाखा में है और उनके खाते से सबसे पहले दस हज़ार रुपये के दो बार पैसे निकाले गए। जब मीना ने यह मैसेज देखा तो उनके होश उड़ गए। अगले दिन यानी कि 9 दिसंबर को फिर से मैसेज आया जिसमें दस हज़ार रुपये कटने का मैसेज था। इस घटना के बाद मीना ने बैंक शाखा में कंप्लेन किया, साथ ही उन्होंने रोह थाने में भी लिखित में शिकायत की। इधर पैसे को लेकर वह भटक ही रही थी कि 12 दिसंबर को एक बार फिर से उनके अकाउंट में बचे हुए एक हज़ार रुपये की राशि कटने का भी मैसेज आ ही गया। मीना देवी ने इस पूरे घटना को लेकर पीड़ित रोह प्रखंड कार्यालय में बीडीओ के न्याय की गुहार लगाने पहुंची। बीडीओ ने कहा कि इस पूरे मामले में पुलिस ही आपकी मदद कर सकते हैं। इस घटना को लेकर बोलते हुए मीना देवी ने कहा कि वोट देने के लिए बूथ गई थी, जहां उन्होंने आधार कार्ड दिखाने के बाद बायोमेट्रिक सिस्टम में अंगूठा लगवाया गया था। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि इसके बाद ही खाते से इकतीस हजार रुपये निकाले गए हैं। हालांकि थानाध्यक्ष ने कहा है कि घटना की छानबीन की जा रही है, सभी बिंदुओं पर जांच के बाद ही मामले का खुलासा हो सकेगा। बता दें कि यह कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी मुंगेर जिले के सदर प्रखंड के नौवागढ़ी उत्तरी पंचायत के बूथ संख्या 145 पर वोट देने गए लोगों के साथ भी हुआ। पंचायत चुनाव में वोट देने गए वोटरों ने जैसे ही वोट दिया वैसे ही उनके बैंक खाते से पैसे गायब हो गए। इधर बूथ से वोट देकर निकले और उधर मोबाइल पर मैसेज आना कि शुरू हो गया कि बैंक अकाउंट से पैसे निकाले गए हैं। बता दें कि यह खेल जारी था, लेकिन लोगों को इस बात की समझ नहीं आ रही थी कि आखिर पैसा निकल कैसे रहा है। दोपहर के बाद लोगों को समझ आया कि जब वे वोट देने जा रहे हैं तो उनके अकाउंट से पैसे कट क्यों हो जा रहे हैं। हंगामा शुरू होने के बाद वहां पर मुंगेर के सदर एसडीओ खुशबू गुप्ता गांव में पहुंची, जहां लोगों ने अपनी शिकायत अधिकारियों को बताया। साथ ही उन्होंने अपने मोबाइल से पैसे कटने का भी मैसेज उनको दिखाया, जो उनके अकाउंट से खाली हुए थे। इसके बाद एसडीओ को पोलिंग बूथ पर तैनात मतदान कर्मियों पर संदेह हुआ। संदेह के आधार पर मतदान कर्मी रवि कुमार को पकड़ा गया और उसे पुलिस के हवाले कर दिया गया। जब पुलिस ने इस पूरे मामले के बारे में सख्ती से पूछताछ की तो उनके सारी कहानी उसने बता दी। आरोपी रवि कुमार ने बताया कि वह सीधे साधे दिखने वाले वोटरों को निशाना बना रहा था। बता दें कि रवि कुमार को निर्वाचन आयोग ने वोटरों की उंगली का निशान लेने के लिए उसे एक टैब दिया था, लेकिन वह उसके अलावा एक अपना बायोमेट्रिक मशीन भी लेकर गया था। वोट डालने आ रहे लोगों को यह निर्वाचन आयोग की मशीन पर अंगूठे का निशान लेता, फिर उनके बाद तुरंत वह कहता कि उनकी अंगूठे का निशान सही नहीं आया। तब उसे जो है बायोमेट्रिक मशीन पर उनके अपने अंगूठे के निशान जो है वो लेता था। ग्रामीण उसके मशीन पर भी उंगली का निशान लगाते और उसके बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र होने की प्रक्रिया पूरी हो जाती। रवि इसी प्रकार लोगों के अकाउंट से पैसे निकालता चला गया और इस तरह उसने उस गांव के करीब 10 लोगों के खाते से पैसे चुरा लिए। अब जब चुनाव समाप्त हो चुका है और दसवें चरण के चरण में जो है यह एक मामला सामने आया, जिसके बाद मीना देवी ने खाते के पैसे जो है वह निकाले जाने की बात सामने आई है। अगर इसी तरह लोगों के खाते से पैसे चोरी होते रहे तो आने वाले दिनों में लोग वोट डालने से डरेंगे। ऐसे में आयोग और सरकार को बायोमेट्रिक मशीन पर एक बार फिर से विचार करने की ज़रूरत है। तो ये थी बायोमेट्रिक मशीन से जुड़ी हुई खामियां, क्योंकि पंचायत चुनाव भले ही समाप्त हो गया हो, लेकिन उसकी खामियां जो है इसमें साफ साफ देखने लगी है। ऐसे में चुनाव आयोग और बिहार सरकार को इस ओर ध्यान देने की ज़रूरत है कि आखिर बायोमेट्रिक मशीन में अगर कोई व्यक्ति अपना अंगूठा लगाएगा तो उसके खाते से पैसे जो हैं वो नहीं निकलेंगे और वो सेफ रहेंगे। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।